अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ you. तो फ्रेंड्स, आज हमारे क्रैश कोर्स का डे 24 है और जैसा कि आपको पता है कि पिछले टॉपिक में हमने Indian History स्टार्ट की थी और वहां पे हमने sources of Indian history complete किए थे। तो आज की टॉपिक में हम आगे बढ़ेंगे और आज की टॉपिक में हमें Indus Valley Civilization पढ़ना है। लेकिन उससे भी पहले हम कुछ ना कुछ यहाँ पे देखेंगे। पहले Indus Valley Civilization से पहले क्या था, यहाँ पे किस तरह से Indus Valley Civilization स्टार्ट हुई। तो पिछले टॉपिक की अगर मैं बात करूँ, उसमें हमने इंट्रोडक्शन दिया हिस्ट्री के बारे में और भी बहुत कुछ यहाँ पे पढ़ा, इंडिजिनस सोर्स वगैरह पढ़े, सोर्स पढ़े, यहाँ पे रिलीजियस सोर्स पढ़े, नॉन रिलीजियस सोर्स पढ़े। ये हमने पिछले क्लास में कंप्लीट किया था और पिछले क्लास में हम Ancient India पे तक आए थे, यानी कि सोर्सेस हमने कंप्लीट किए और यहाँ पे Ancient India का लिटिल बिट इंट्रोडक्शन मैंने दिया था। तो आज जो है दोबारा से हम यहाँ पे समझेंगे और दोबारा से अच्छी तरह से पढ़ेंगे। देखिए, सबसे पहले जो हमने क्लास लिया वहां पे हमने क्या पढ़ा, सोर्सेस समझना। तो हमने पढ़े सोर्सेस, यानी कि Indian History के बारे में हमें कहां कहां से मालूमात होती है, मिलती है, तो वो है सोर्सेस। कौन कौन से सोर्सेस है, क्या कुछ है, वो हमने यहाँ पे पढ़ा। अब हम यहाँ पे Indian History स्टार्ट करने वाले हैं। जैसा कि आपको पता है कि Indian History की अगर हम बात करते हैं, Indian History, तो Indian History में हमें तीन भाग देखने को मिलते हैं, that mean three parts देखने को मिलते हैं। एक तो एंशिएंट, दूसरा मिडीवल और तीसरा मॉडर्न, ठीक है ना, तीसरा मॉडर्न। तो हम पहले एंशिएंट वाला पढ़ते हैं और इस एंशिएंट में भी हमें दरअसल पढ़ना क्या है, Indus Valley Civilization, ठीक है ना, Indus Valley Civilization हमें पढ़ना है, यानी कि इंडस पीपल के बारे में हमें पढ़ना है। लेकिन वो लोग आए कहां से, ये सिविलाइजेशन किस तरह से स्टार्ट हुई, वो तो हमें पता होना चाहिए। हमने तो सोर्सेस पढ़े कल की क्लास में, पिछली क्लास में हमने सोर्सेस पढ़े कि किस तरह से सोर्सेस है, क्या कुछ है, कौन कौन से सोर्स है जिससे जिनसे हमें Indian History के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती है। लेकिन अब ये हिस्ट्री स्टार्ट कैसे हुई, ये जो Indus Valley Civilization है, जो लोग हैं, ये किस तरह से आए, किस तरह से ये सिविलाइजेशन बनी, पहले हम वो जान लेते हैं। लेकिन उससे पहले भी ये जो Ancient India है, मैंने आपको कल भी कहा, ये जो Ancient India है इसके थ्री टाइप्स है, pre historic period, proto historic period और हिस्टोरिक पीरियड। प्री हिस्टोरिक पीरियड मैंने आपको कल अच्छी तरह से बताया, यहां पे हमारे पास आर्कियोलॉजिकल सोर्सेस है, कोई भी रिटन सोर्सेस नहीं है, ठीक है ना, इस शासन में, इस पीरियड में। और प्रोटो हिस्टोरिक में, में क्या देखने को मिला, आर्कियोलॉजिकल सोर्स भी देखने को मिले और रिटन सोर्स भी देखने को मिले, लेकिन ये जो रिटन सोर्सेस थे इन्हें कोई पढ़ नहीं पा रहा था। उसके बाद ये जो हिस्टोरिक पीरियड आया, इसमें क्या हुआ, इसमें हमारे पास रिटन सोर्सेस भी थे, आर्कियोलॉजिकल सोर्स भी थे, और ये जो रिटन सोर्सेस थे इनको अब पढ़ा जा सकता था।
उसके बाद यहाँ पे जो प्रीहिस्टोरिक पीरियड है, ठीक है ना, प्रीहिस्टोरिक पीरियड पहला जो मैंने बताया प्रीहिस्टोरिक पीरियड, इसके भी दो टाइप्स है, एक तो स्टोन एज, एक तो कॉपर एज। और ये जो स्टोन एज है इसके भी तीन टाइप्स है। अब यहां से समझो, Palaeolithic age, Mesolithic age and Neolithic age. यहां से आपको हिस्ट्री समझनी है स्टोन एज से। देखिए जब यहां पे इंसान आया, जब ह्यूमन्स धरती पे आए, तो पहले उनके पास कुछ भी नहीं था, रहने सहने के लिए कुछ नहीं था, कपड़े नहीं थे, ठीक है ना। तो वो क्या हुआ, यानी कि इस शासन यहां से क्या हुआ, स्टोन एज स्टार्ट हुई। अब ये जो एजेस है इनमें कुछ चेंजेस आने लगी। पहले आपको समझना है, देखिए जब धरती पे इंसान आया तो यहां पे उसे रहने के लिए कुछ तो चाहिए था, खाने के लिए कुछ तो चाहिए था, लेकिन उसे पता नहीं था, ठीक है ना। तो उसने क्या किया, रहने के लिए पहले तो कुछ नहीं था, खाने के लिए उसने क्या किया, जितने भी आ, मतलब जो फ्रूट्स वगैरह जंगलों में पाए जाते थे उनसे गुजारा कर लेता था। अपने आप को मतलब कपड़े किस तरह से यूज करता था, वही जो जो है लीव्स वगैरह उनका यूज करके जो है अपने आप को ढक लेता था, कपड़े यूज करता था। उसके बाद आहिस्ता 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 चेंजेस आने लगी। जब इसको पता चला कि नहीं मैं तो खा रहा हूं, मैं तो ये खा रहा हूं, मैं शिकार भी कर सकता हूं, ये जो मतलब हिरने वगैरह हैं इन्हें भी खा सकता हूं, तो वो उनको मारने लगा। लेकिन उस उनको मारने के लिए किसी न किसी हथियार की तो जरूरत पड़ेगी। तो हथियार इसके जहन में आया कि नहीं मुझे हथियार बनाने हैं, ठीक है ना। ये मैं एंशिएंट पीपल की बात कर रहा हूं कि किस तरह से डेवलपमेंट आहिस्ता आहिस्ता होने लगी। उसके जहन में आया कि नहीं अगर मुझे किसी को मारना है, अगर मुझे जो है शिकार करना है, किसी हिरन वगैरह को मारना है, तो मुझे जो है किसी न किसी चीज की जरूरत पड़ेगी। तो उस समय जो है उसने स्टोन से, पत्थर से क्या बनाए, कुछ इस तरह से कुछ इंस्ट्रूमेंट्स बनाए जिस तरह से वो शिकार कर सकता था। तो काटने के लिए इसी तरह से आहिस्ता आहिस्ता इंस्ट्रूमेंट बनाए, दैट मीन डेवलपमेंट होने लगी। फिर आहिस्ता आहिस्ता जब वो कच्चा मांस खाने लगा तो फिर उस उसके जहन में आइडिया आया कि नहीं मुझे इसको कुछ करना चाहिए जिससे ये टेस्टी बन जाए, यानी कि उसने जो मांस जो है पकाना स्टार्ट किया। तो पकाने के लिए फायर की जरूरत पड़ी, आग की जरूरत पड़ी। तो उसके जहन में आया कि आग होनी चाहिए, इसको मैं कैसे जलाऊं। तो इस तरह से जो है आहिस्ता आहिस्ता डेवलपमेंट होने लगी इन एजेस में, पेलियोलिथिक एज में, मेसोलिथिक एज, मेसोलिथिक एज में और नियोलिथिक एज में आहिस्ता आहिस्ता चेंजेस होने लगी। तो देखिए अगर मैं बात करूं पेलियोलिथिक एज की, ठीक है ना, जो पहली स्टेज है किसकी, हमारे स्टोन एज की, ठीक है ना। तो इसमें क्या था, जो ह्यूमन था, जो इंसान था, वो क्या था, हंटर एंड फूड गैदरर था, यानी कि उसका काम ही यही था हंटिंग करना और इससे अपना पेट वगैरह पालना। लेकिन यहाँ पे जो है परमानेंट सेटलमेंट नहीं थी। किस शासन में? पेलियोलिथिक एज में परमानेंट सेटलमेंट नहीं थी। माय डियर फ्रेंड्स, क्वेश्चन इसी तरह से पूछे जाएंगे। आपसे पूछा जाएगा कि पेलियोलिथिक एज में ह्यूमन क्या था, वो हंटर एंड फूड गैदरर था। आपसे पूछा जाएगा कि पेलियोलिथिक एज में परमानेंट सेटलमेंट थी, no, there was no permanent settlement in Palaeolithic age. तो ये जो पीरियड था, ठीक है ना, इस पीरियड इस पीरियड में क्या हुआ, ह्यूमन्स ने कंट्रोल किया किस पर, फायर पर। मैंने अभी अभी आपको स्टोरी सुनाई ना, तो कंट्रोल किया फायर पर। ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कि किस शासन में, किस पीरियड में जो है ह्यूमन्स ने फायर पे कंट्रोल किया, इन्वेंशन हुई। और फिर आहिस्ता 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 जब उसे लगा कि जो है मैं शिकार को ला रहा हूं लेकिन मुझे उसे जो है घसीट के लाना पड़ रहा है, या कोई चीज इस तरह से कहीं मुझे ले जाना, मुझे उसे घसीट के ले जाना पड़ता है, तो उसके जहन में आया कि मैं कुछ इस तरह से बनाऊं जिससे आसानी हो एक जगह से दूसरी जगह को इन चीजों में ले जाने में। तो उसके जहन में आया कि मैं पहिया बनाऊं, तो पहिया उसने बनाया, दैट मीन व्हील की इन्वेंशन हुई आहिस्ता आहिस्ता। ये मीजोलिथिक एज की तरफ अब आ रहा है, ठीक है ना। सॉरी, व्हील की इन्वेंशन भी जो है नियोलिथिक एज में हुई, ये नियोलिथिक शासन में इन्वेंशन हुई। जब आहिस्ता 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 यहाँ पे क्या हुआ, डेवलपमेंट होने लगी, तो व्हील की इन्वेंशन होने लगी। तो अब ये किस काल में आ गया, नियोलिथिक काल में आ गया। ये जो यहाँ पे स्टोन एज को डिवाइड किया गया है, यहाँ पे डेवलपमेंट के बेस पे डिवाइड किया गया, यानी कि जो पेलियोलिथिक एज है ये पहली स्टेज थी, यहाँ पे उतनी डेवलपमेंट नहीं थी। फिर आहिस्ता आहिस्ता जो थोड़ी बहुत डेवलपमेंट हुई यहाँ पे, फिर मेसोलिथिक शासन में चला गया, सिर्फ हिस्टोरियन ने मेसोलिथिक एज नाम दिया। फिर आहिस्ता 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 जब और डेवलपमेंट हुई, व्हील वगैरह इन्वेंशन हुई, तो हिस्टोरियन ने इस पीरियड को नियोलिथिक एज बताया। तो यहाँ पे आपसे ये पॉइंट पूछा जा सकता है कि व्हील की इन्वेंशन कब हुई, नियोलिथिक एज में व्हील की इन्वेंशन हुई। और साथ ही साथ यहाँ पे अब जो है एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस होने लगे। किस शासन में, नियोलिथिक पीरियड में एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस होने लगे। सीधी सी बात है, जब एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस होने लगी, ये जो है एग्रीकल्चर में काम करने लगे, तो यहाँ पे क्या होगा, सीधी सी बात है, यहाँ पे परमानेंट सेटलमेंट होनी चाहिए। फिर तो नियोलिथिक एज में परमानेंट सेटलमेंट थी। आप देख रहे होंगे कि कहां से कहां तक ह्यूमन चला गया। पहले उसके पास कुछ नहीं था, रहने के लिए कुछ नहीं था, एक जगह से दूसरी जगह जा रहा था, खाने के लिए कुछ नहीं था। आहिस्ता आहिस्ता खाने को उसे पता चला कि किस तरह से खाऊं, क्या करूं। फायर की इन्वेंशन हुई, व्हील की इन्वेंशन हुई। अब यहाँ पे एग्रीकल्चर पे आ गए। इन लोगों ने कहा कि अब हम खुद से जो है अपना खाना बनाएंगे, खुद से उगाएंगे, खेती बाड़ी करेंगे। अब खेती बाड़ी पे ये लोग आ गए। अब आहिस्ता आहिस्ता ये रहने लगे, ये घर बनाने लगे, तो यहाँ पे परमानेंट सेटलमेंट होने लगी, आहिस्ता आहिस्ता डेवलपमेंट होने लगी।
इसके बाद अगर मैं बात करूं यहाँ पे जो है नियोलिथिक एज की अगर मैं बात करूं, जो पहला मेटल यूज हुआ, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, वो कौन है? वो है कॉपर। नियोलिथिक एज में जो पहला मेटल यूज हुआ वो कौन सा हुआ? कॉपर हुआ। दैट मीन जो पहला मेटल जो है एंशिएंट पीपल के द्वारा यूज में लाया गया वो क्या है? वो है कॉपर। अब मैंने आपको अभी भी बताया कि एग्रीकल्चर होने लगी, तो एग्रीकल्चर में ये क्या उगाने लगे, ये खेतीबाड़ी किस चीज की करने लगे? वीट एंड बार्ली की करने लगे, ठीक है ना, वीट एंड बार्ली की ये खेती बाड़ी करने लगे। यहाँ पे परमानेंट सेटलमेंट अब होने लगी, यानी कि ये जो है घर बसाने लगे, बैठने लगे, ठीक है ना। अब ये यहाँ पे जब क्या हुआ, जब यहाँ पे आहिस्ता आहिस्ता डेवलपमेंट हुई, घर बसने लगे, तो जहाँ पे जब घर बसे इन्होंने झोंपड़ियाँ वगैरह बनाने स्टार्ट की, या इस तरह से जो है छोटे छोटे घर बनाए, चाहे जो है छत में जो है लीव्स वगैरह का यूज हुआ, तो छोटे छोटे घर बनने लगे, जिस तरह से झोंपड़ियाँ वगैरह हुई होती थी उन्हीं में ये बसने लगे। तो जब आहिस्ता आहिस्ता बसने लगे तो जब वहां पे इनके घर वाले भी जब उनकी शादियां वगैरह हुई तो वो भी बसने लगे, उन लोगों ने भी अलग अलग घर बना दिया, तो एक छोटा टाइप सा, एक विलेज टाइप सा बन गया, यानी कि ये जो है अब इमर्ज होने लगे, एक ही जगह पे सेटल होने लगे। तो जब ये सेटल होने लगे, इस सेटलमेंट का रिजल्ट क्या हुआ, यहाँ पे छोटे छोटे टाउन्स बनने लगे, छोटे छोटे सिटीज बनने लगे, बनने लगे ना। जब लोग रहने लगेंगे, एक ही जगह पे रहने लगेंगे, तो उस जगह पे क्या होगा, टाउन्स बनेंगे, सिटीज बनेगी। तो यहाँ पे क्या हुआ, इसका रिजल्ट क्या हुआ, यहाँ पे एक सिविलाइजेशन, इसको नाम पड़ा एक सिविलाइजेशन। ये जो सिविलाइजेशन यहाँ पे बनी, ये जो टाउन्स यहाँ पे बने, ये जो लोग रहने लगे, ये जो एक ही जगह पे सेटल होने लगे, इससे रिजल्ट क्या हुआ, इससे रिजल्ट हुआ कि एक सिविलाइजेशन वजूद में आ गई। और उस सिविलाइजेशन का नाम क्या पड़ा, उस सिविलाइजेशन का नाम पड़ा Indus Valley Civilization, और you can say Harappa civilization. देखिए ये इतना इतनी जो स्टोरी मैंने आपको बताई इसलिए बताई ताकि मैं आपको बताऊं कि Indus Valley Civilization वजूद में कैसे आई। दरअसल हमारा टॉपिक क्या है, Indus Valley Civilization. अब आपने याद रखा ना कि Indus Valley Civilization किस तरह से वजूद में आई। छोटा मोटा यहाँ पे मैं छोटी मोटी हिंट दे देता हूं ताकि आपको दोबारा से अच्छी तरह से समझ में आ जाए। तो मैंने क्या कहा, ये जो Ancient India था, यहाँ पे जब लोग आए रहने लगे तो उसको कुछ भी पता नहीं था कि किस तरह से क्या करना है, क्या कुछ करना है। तो वहां पे उसके जहन में क्या आया, खाने के लिए जब उसे भूख लगी तो उसने जो है फ्रूट्स वगैरह यूज की, अपने आप को ढकने के लिए जो है लीव्स का यूज किया। फिर आहिस्ता आहिस्ता उसको लगा कि नहीं, फ्रूट से गुजारा नहीं होगा, कुछ और करना चाहिए, तो उसने हंटिंग स्टार्ट करनी कर दी। तो इसके लिए टूल्स का उसको इस्तेमाल करना पड़ा। तो आहिस्ता आहिस्ता ये जो डेवलपमेंट हुई, इसको, इस स्टेज को जो है नाम अलग अलग रखा गया, नियोलिथिक एज, मेसोलिथिक एज, ठीक है ना, पेलियोलिथिक एज, इस तरह से पहले पेलियोलिथिक एज, उसके बाद नियोलिथिक एज, उसके बाद मेसोलिथिक एज।
तो यहाँ पे डेवलपमेंट हुई, फायर की इन्वेंशन हुई, ठीक है ना, व्हील की इन्वेंशन हुई, तो ये जो डेवलपमेंट हुई, फिर ये एक ही जगह जब उन्होंने एग्रीकल्चर प्रैक्टिस की तो एक ही जगह सेटल होने लगे, रहने लगे। तो जब ये सेटल हुए तो जहाँ पे वहां पे जब आ, लोग जमा हुए तो एक ही जगह पे रहने लगे, बहुत सारे घर बने, छोटे छोटे घर बने, तो उससे रिजल्ट क्या हुआ, छोटी छोटी विलेज बन गई। तो आहिस्ता आहिस्ता इसको नाम पड़ा सिविलाइजेशन। तो यहाँ पे Indus Valley Civilization वजूद में आ गई, ठीक है ना, Indus Valley Civilization वजूद में आ गई। अब यहाँ पे इस Indus Valley Civilization के बारे में हम पढ़ने पढ़ना स्टार्ट करने वाले हैं। अगर मैं इस Indus Valley Civilization की बात करूं तो इसका टाइम पीरियड क्या था, 2400 BC to 1750 BC। Time period note down कर लेना, पूछा जा सकता है। और ये जो Indus Valley Civilization है इसे ब्रोंज एज सिविलाइजेशन के नाम से भी जाना जाता है और हड़प्पन सिविलाइजेशन के नाम से भी जाना जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट से नोट डाउन कर लेना। अब कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स हैं Indus Valley Civilization की, कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स आपको पढ़नी है। इन साइट्स के अगर साइट्स के बारे में अगर मैं बात करूं, सबसे पहली साइट है हड़प्पा। तो हड़प्पा के बारे में अगर मैं आपको कुछ कहना चाहूंगा तो हड़प्पा जो थी फर्स्ट Indus Valley Civilization की साइट थी, ठीक है ना। ये जो हड़प्पा थी एक पहली साइट थी Indus Valley Civilization की, नोट कर लो, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, पूछा जाता है। और ये जो हड़प्पा है ये जो है राय बहादुर दयाराम सानी के द्वारा फाउंड की गई है। ये जो ये जो साइट है हड़प्पा, किसके द्वारा इसकी फाउंडेशन डाली गई है? राय बहादुर सानी के द्वारा, सानी के द्वारा। कब? 1921 में। और ये जो है पहली साइट है Indus Valley Civilization की। और इसकी लोकेशन कहां पे है? पाकिस्तान साइड में आती है, ठीक है ना, on the bank of river Ravi. ये भी आपको नोट डाउन कर लेना है। इसके बाद जो हमारी नेक्स्ट साइट है, इंपॉर्टेंट साइट है मोहनजोदारो, मोहनजोदारो Indus Valley Civilization की हमारी नेक्स्ट साइट है। मोहनजोदारो की अगर मैं बात करूं, ठीक है ना, या इसे मोहनजोदाड़ो भी कह सकते हो, लेकिन हम इस तरह से सिंपली कहते हैं मोहनजोदारो। मोहनजोदारो की अगर मैं बात करूं, इसकी फाउंडेशन जो है राखलदास बनर्जी के द्वारा की गई है, ठीक है ना। फाउंड किसके द्वारा की गई है? राखलदास बनर्जी के द्वारा। कब? 1922 में। हर एक पॉइंट नोट कर लेना, इंपॉर्टेंट है। 1922 में मोहनजोदारो राखलदास बनर्जी के द्वारा फाउंड की गई। और इसकी लोकेशन की अगर मैं बात करूं, on the bank of river Sindhu, जिसे इंडस रिवर भी कहते हैं, ठीक है ना, सिंध पाकिस्तान साइड की तरफ से। इसके बाद नेक्स्ट साइड पे अगर हम आते हैं छानहुदारो। छानहुदारो की अगर मैं बात करूं, एन जी मजुमदार के द्वारा इसकी फाउंडेशन डाली गई है। कब? 1931 में। और इसकी लोकेशन की अगर मैं बात करूं, on the bank of river Indus, या आप रिवर सिंध भी कह सकते हो, सिंधु रिवर, कहां पे? सिंध पाकिस्तान साइड की तरफ से। ये आपको नोट डाउन कर लेना, हर एक पॉइंट नोट डाउन कर लो, जहन में बिठा लो।
इसके बाद आ जाते हैं हम नेक्स्ट साइट पे, दैट इज कालीबंगन। कालीबंगन की अगर मैं बात करूं, इन साइट्स से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, बस इतने ही, यही तीन टाइप के क्वेश्चन जो है साइट्स से पूछे जाते हैं, किसके द्वारा फाउंड की गई है, कब फाउंड की गई है, किस कहां पे इसकी लोकेशन है। लेकिन ज्यादातर जो है साइट्स के रिगार्डिंग दो ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, किसके द्वारा फाउंड किया गया और कब फाउंड किया गया। अगर कुछ डीप में पूछा जाए तब जाके जो है लोकेशन पूछी जाती है। यहां पे अगर मैं बात करूं कालीबंगन की, तो बीबी लाल एंड बी के थापर के द्वारा फाउंडेशन इसकी डाली गई है, फाउंड किया गया है कालीबंगन को, कब, 1953 में। और इसकी लोकेशन की अगर मैं बात करूं, on the bank of river Ghaggar, कहां पे, घाघर राजस्थान में, ये भी नोट डाउन कर लेना। इसके बाद लोथल पे हम आ जाते हैं और हमारी लास्ट इंपॉर्टेंट साइट है लोथल की। अगर मैं बात करूं, एस आर राव के द्वारा इसकी फाउंडेशन डाली गई है, इसे फाउंड किया गया एस आर राव के द्वारा। कब, 1957 में जो है इसे फाउंड किया गया एस आर राव के द्वारा। लोकेशन की अगर मैं बात करूं, on the bank of river Bhogavo, कहां पे है, अहमदाबाद गुजरात में, ये भी नोट डाउन कर लेना। तो ये थी कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स कहां की, हड़प्पन सिविलाइजेशन की। अब ये जो हड़प्पन सिविलाइजेशन है, इनके फीचर्स हम जान लेते हैं कि किस तरह से हड़प्पन सिविलाइजेशन थी, यहाँ पे क्या कुछ था, ताकि आपको आइडिया लगे हड़प्पन सिविलाइजेशन के बारे में। देखिए अगर मैं बात करूं हड़प्पन सिविलाइजेशन की, तो एक प्रेम, प्राइमरी अर्बन सिविलाइजेशन थी, ठीक है ना, यानी कि एक अर्बन सिविलाइजेशन थी। यहाँ पे जो है कोई मतलब बैकवर्डनेस नहीं थी यहाँ पे, ठीक है ना। अगर मैं यहाँ पे बात करूं हड़प्पन सिविलाइजेशन की, तो जिस तरह से मैंने आपको अभी भी कहा कि ये जो है एक अर्बन सिविलाइजेशन थी, लेकिन यहां पे अगर मैं बात करूं ना मोहनजोदारो या हड़प्पा की, ये जो दो साइट्स थी ये प्लान्ड सिटीज थी, यानी कि यहां पे बहुत ही ज्यादा डेवलपमेंट थी। घर बनाने की मतलब जो घर यहाँ पे थे, हाउसेस वगैरह जो बनाए गए थे वो अच्छे खासे थे। यहाँ पे जो आ, मतलब लोगों का रहन सहन था वो अच्छा खासा था, उनका मेंटल सेट, सेटअप जो था अच्छा खासा था। स्पेशली मोहनजोदारो एंड हड़प्पा की मैं बात कर रहा हूँ, यानी कि ये दो जो प्लानड सिटीज थी, डेवलप्ड सिटीज थी। अगर मैं बात करूं यहाँ पे जो हाउसेस थे वो बर्न्ट ब्रिक्स के बनाए, मतलब आ, मतलब बर्न्ट ब्रिक्स के यहाँ पे आपको हाउस देखने को मिलेंगे। और अगर मैं यहाँ पे करेक्टर, इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक की बात करूं किसकी, हड़प्पन सिविलाइजेशन की, यही एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टर कैरेक्टरिस्टिक इसका हड़प्पन सिविलाइजेशन का कि यहाँ पे जो हाउसेस थे बर्न्ट ब्रिक्स के बनाए हुए थे।
इसके बाद यहां पे अगर मैं बात करूं दो इंपॉर्टेंट पब्लिक प्लेसेस की, तो जो दो इंपॉर्टेंट पब्लिक प्लेसेस थी वो थी great bath and great granary भी यहां पे थी। लेकिन यहां पे अगर मैं ग्रेट बाथ की बात करूं, ये कहां पे है? मोहनजोदारो में इसकी मतलब पाया जाता था एक ग्रेट बाथ। ये ग्रेट बाथ क्या था आप समझ लीजिए कि कॉमन पीपल, पीपल के लिए एक स्विमिंग पूल था, नहाने की व्यवस्था यहां पे होती थी। इस ग्रेट बाथ की अगर मैं बात करूं तो 39 फीट इसकी लेंथ थी, 23 फीट इसकी ब्रेड्थ थी और 8 फीट इसकी डेप्थ थी। ये पॉइंट नोट डाउन कर लेना, पूछा जाता है। और Indus Valley Civilization की अगर मैं बात करूं तो एग्रीकल्चर यहां पे क्या था, यहां पे इंपॉर्टेंट ऑक्यूपेशन था। कहां का? Indus Valley Civilization का जो इंपॉर्टेंट ऑक्यूपेशन था वो था एग्रीकल्चर। और साथ ही साथ वीट एंड बार्ली यहां की मेन क्रॉप्स थे Indus Valley Civilization के, ठीक है ना, मेन क्रॉप्स थे। इसके साथ साथ यहां पे अगर मैं बात करूं जो पशुपालन यहां पे होता था, शीप यहां पे पाले जाते थे, गोट्स यहां पे पाली जाती थी, बफेलो यहां पे पाली जाती थी, लेकिन हॉर्स यहां पे देखने को नहीं मिला। ये पॉइंट नोट डाउन कर लेना, ठीक है ना। Indus Valley Civilization में हॉर्स देखने को नहीं मिलता था। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि which of the following animal is not found in Indus, Indus during the period of Indus Valley Civilization. वहां पे ऑप्शन होगा शीप, गोट, बफेलो, हॉर्स। तो आपको अच्छी तरह से नोट डाउन कर लेना कि हॉर्स यहां पे नहीं देखने को मिला। इसके बाद सोशल लाइफ के बारे में अगर हम जानेंगे कि लोग किस तरह से थे, देखिए स्पेशली यहां पे अगर मैं बात करूं वुमेन्स की, तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हो कि वुमेन्स किस तरह की यहां पे थी। अगर मैं Indus Valley Civilization की बात करूं, यहां पे वुमेन्स जो है ज्वेलरीज का यूज करते थे। खुद सोचो, जिस तरह से आज यहां पे औरतें सजती धजती हैं, उससे भी बेटर यहां पे Indus Valley Civilization में सजती धजती थी। यहां पे सोशल लाइफ की अगर मैं बात करूं, औरतें जो है ज्वेलरीज का यूज करते थे, बैंगल्स का यूज करते थे, ब्रेसलेट्स का यूज करते थे, ईयर रिंग्स का यूज करते थे, फिंगर रिंग्स का यूज करते थे। यहां पे आप देखो कि सिविलाइजेशन क्या थी, डेवलपमेंट क्या थी। मतलब इतनी पुरानी हिस्ट्री हम पढ़ रहे हैं, लेकिन इनका रहन सहन 2022 के बराबर है। इस वक्त क्या चल रहा है, 2022 चल रहा है, लेकिन हम किस शासन की बात कर रहे हैं, एडी की बात कर रहे हैं, पता नहीं कितना पीछे हम इस वक्त पढ़ रहे हैं। लेकिन इस शासन में भी औरतें ज्वेलरी पहनती थी, बैंगल्स पहनते थे, ब्रेसलेट्स पहन ले-, पहनते थे, ईयर रिंग्स पहनते थे, फिंगर रिंग्स पहनते थे, जिस तरह से आज जो है वुमेन्स पहनती है। और ये जो है कोई मामूली चीजें नहीं थी, गोल्ड के होते थे, सिल्वर के होते थे, कॉपर के होते थे, ब्रॉन्ज के होते थे और सेमी प्रीशियस स्टोन के होते थे, जिस तरह से आज होती हैं, जिस तरह से आज औरतें पहनती हैं। हाँ, डिजाइन में फर्क हो सकता है, लेकिन आप डेवलपमेंट देखो, इनका रहन सहन देखो, मतलब इतने पुराने होके भी कितने मॉडर्न थे। इसके बाद अगर मैं बात करूं फिशिंग, यहां पे देखिए कौन सा कौन सी चीजें नहीं करते थे। फिशिंग की यहां पे अगर मैं बात करूं तो यहां पे लोग फिशिंग भी करते थे, ये इनका रेगुलर ऑक्यूपेशन था, यानी कि टहलने के लिए जिस तरह से निकलते उस तरह से फिशिंग के लिए निकलते थे, और इसी के साथ साथ जो है हंटिंग भी करते थे। तो इसके बाद जो रिलीजियस सिंबल था इनका, ठीक है ना, वो पीपल ट्री था, ये भी आपको नोट डाउन कर लेना है। इंडस वैली पीपल का जो रिलीजियस सिंबल था दैट इज पीपल ट्री। अब ये इंडस वैली सिविलाइजेशन आखिरकार गई फिर कहां, जब ये इस तरह से थी, लोग थे इस तरह से, तो फिर ये चली कहां गई? क्योंकि हिस्ट्री तो आगे बढ़नी है, मुगल्स पे आना है, बहुत कुछ पढ़ना है, यही तो नहीं रहेंगे, तो डिक्लाइन तो होना है, हर एक चीज का डिक्लाइन होना है। तो इंडस वैली सिविलाइजेशन का डिक्लाइन किस तरह से हुआ? इंडस वैली सिविलाइजेशन की अगर मैं बात करूं तो हिस्टोरियन का मानना है, अगर मैं डिक्लाइन की बात करूं इंडस वैली सिविलाइजेशन की या हड़प्पन सिविलाइजेशन की डिक्लाइन की बात करूं, तो हिस्टोरियन का डिबेट है इस पे। कोई हिस्टोरियन एक राय देता है, कोई दूसरी राय देता है, और हिस्ट्री में ऐसी बातें चलती रहती है। लेकिन जो दो राय एक्सेप्ट की गई, सबसे पहली राय कि फ्लड्स आए, ठीक है ना, फ्लड्स आए, और क्योंकि ये जो सिविलाइजेशन थी इंडस रिवर के नजदीक थी, ठीक है ना, इंडस रिवर के नजदीक थी, तो हिस्टोरियन का मानना है कि इंडस में पानी का बहाव ज्यादा हुआ और इस पूरी सिविलाइजेशन को अपने साथ डुबो के ले गया, बहा के ले गया। लेकिन इसके बाद इंडस वैली सिविलाइजेशन के बाद यहां पे कौन आए? वैदिक पीरियड यहां पे स्टार्ट हुआ, दैट मीन आर्यन्स आए। तो कुछ हिस्टोरियन का यह भी मानना है कि आर्यन्स जो थे उनको पता चला कि यहां पे कोई ना कोई रह रहा है, यानी कि इंडस लो वैली यहां पे सेटलमेंट है। तो ये जो आर्यन्स थे ये पावरफुल थे, इनके पास हथियार थे, इनके पास घोड़े वगैरह थे, इनकी फौज घोड़े घोड़े वगैरह पे चला, चला करती थी और हथियार इनके पास थे। तो हिस्टोरियन का यह भी मानना है कि इन लोगों ने हमला किया किस पर? इंडस वैली सिविलाइजेशन पर। इन लोगों पर हमला किया और इनको तबाह कर दिया और खुद यहां पे जो है अपने सिविलाइजेशन बसा दी, यानी कि आर्यन काल स्टार्ट कर दिया। तो ये दो जो है पॉइंट्स जो है हिस्टोरियन के द्वारा एक्सेप्ट की गई। एक तो फ्लड भी हो सकता है, दूसरा आर्यन का इन्वेंशन भी हो सकता है। अब ये वाला क्यों एक्सेप्ट किया कि आर्यन हमला हो सकता है, कि आर्यन भी हमला कर सकते हैं, तो ये इसलिए एक्सेप्ट किया गया क्योंकि इसके बाद आर्यन का ही शासन स्टार्ट होता है, पीरियड स्टार्ट होता है। तो हिस्टोरियन ने समझा कि मे भी ऐसा भी हो सकता है, लेकिन फ्लड भी हो सकता है, हो सकता है इस तरह से भी हो कि आर्यन्स ने हमला नहीं किया हो, जब वो यहाँ पे पहुंचे हो तो यहाँ पे तबाही हो चुकी हो ड्यू टू फ्लड्स। तो इसलिए ये दो जो है अप्रोप्रिएट डिक्लाइन माने गए हैं हिस्टोरियंस के द्वारा।
तो अब इसके बाद क्या होता है, इसके बाद जो है वैदिक पीरियड स्टार्ट होता है, वैदिक शासन स्टार्ट होता है। यानी कि इंडस वैली सिविलाइजेशन एंड होने के बाद यहां पे वैदिक शासन स्टार्ट होता है। अब हम वैदिक शासन के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ लेते हैं, उसके बाद जो है हम यहाँ पे क्लास एंड करेंगे और वैदिक शासन के बारे में नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे डिटेल में। अगर मैं वैदिक शासन की बात करूं तो इसके टाइम पीरियड की अगर मैं बात करूं, सबसे पहले टाइम पीरियड जो यहां पे डिक्लाइन हुआ हड़प्पन सिविलाइजेशन का, उसके बाद वैदिक पीरियड यहां पे स्टार्ट हुआ। तो इसका टाइम पीरियड 1500 से लेकर 1000 बीसी तक है। किसका? वैदिक शासन का, वैदिक पीरियड का। और अगर मैं बात करूं यहां पे मैक्स म्यूलर की, तो एक हिस्टोरियन थे, इनके द्वारा क्या कहा गया, इनके द्वारा ये पॉइंट ऑफ व्यू दिया गया कि आर्यन्स जो है वो कहां से आए, वो सेंट्रल एशिया से आए, सेंट्रल एशिया से आए और उन्होंने जो है इंडस वैली पीपल पर हमला किया और यहां पे जो है वैदिक सिविलाइजेशन स्टार्ट की। उनका यह मानना है, मैक्स मिलर का यह मानना है कि सेंट्रल एशिया से ये आर्यन्स आए और उन्होंने हमला किया और यहां पे वैदिक सिविलाइजेशन स्टार्ट की, यानी कि रहना यहां पे स्टार्ट किया। और ये जो एंटर हुए खैबर पास से एंटर हुए बिटवीन 2000 बीसी एंड 500 बीसी, इस टाइम पीरियड के आसपास जो है ये यहां पे एंटर हुए। तो नोट डाउन कर लेना, यहां पे जो है किसके द्वारा ये आइडिया दिया गया है, मैक्स मुलर के द्वारा दिया गया। उनके और मैक्स मुलर का यह मानना है कि पहले ये जो है सेटल हुए सेवन प्लेसेस पे, पंजाब रीजन सब जो है जिन्हें पंजाब, सॉरी यहां पे देखिए, अगर मैं बात करूं यहां पे जो सेटल हुए seven places of Punjab in in the Punjab, तो उन्हें उन पांच प्लेसेस को सप, सप्ता सिंधु के नाम से जाना जाता है, ठीक है ना। जो पंजाब पंजाब की जो पांच प्लेसेस है जहां पे ये सबसे पहले सेटल हुए उन्हें सप्ता सिंधु के नाम से जाना जाता है, उन पांच प्लेसेस को। और आपके लिए क्वेश्चन आपको मुझे बताना है वो पांच प्लेसेस कौन सी है जिन्हें सप्ता सिंधु के नाम से जाना जाता है और वो यहां पे सेटल हुए सबसे पहले। फिर आहिस्ता आहिस्ता ये गैंगेटिक वैली की तरह मुड़ने लगे, मूव होने लगे और यहां पे जो है आर्यन्स बसने लगे, अच्छी तरह से आर्यन्स का शासन स्टार्ट हुआ। अब ये जो टाइम पीरियड है आर्यन्स का, ये दो भागों में जो है डिवाइड किया गया है, ठीक है ना, दो भागों में इसे डिवाइड किया गया है। अर्ली वैदिक पीरियड, जिसे आप वैदिक पीरियड भी कह सकते हो या लेटर वैदिक पीरियड, ठीक है ना। पहला शासन अर्ली वैदिक पीरियड या वैदिक पीरियड, दूसरा लेटर वैदिक पीरियड।
अगर मैं अर्ली वैदिक पीरियड या वैदिक पीरियड की बात करूं, इसका टाइम पीरियड क्या है? 1500 टू 600 बीसी। और जो लेटर वैदिक एज का टाइम पीरियड है वो क्या है? 600 बीसी से लेकर 1000 बीसी तक। तो अब ये लेटर वैदिक पीरियड और अर्ली वैदिक पीरियड, इनके बारे में हम आ, आने वाले लेक्चर में डिटेल में पढ़ेंगे। तो ये मैंने आपको एक आइडिया बताया था किस तरह से जो है वैदिक सोसाइटी यहाँ पे आई और उनको दो भागों में डिवाइड किया गया। इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में हम क्या पढ़ेंगे, अर्ली वैदिक पीरियड और लेटर वैदिक पीरियड के बारे में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, दुआ में याद रखना। और आपको बताता चलूं, जितने भी लोग आप में से नए हैं यहाँ पे अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले, साथ ही साथ बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो की अपडेट मिलती रहे। और जो सोर्सेस हमने पढ़े हैं, इंडियन सोर्सेस, जो Indian History का पहला लेक्चर है, यानी कि Ancient History का पहला लेक्चर है, मोस्ट इंपॉर्टेंट लेक्चर है, जिसमें मैंने आपको सोर्सेस बताया, अगर आपने वो नहीं देखा है तो आपके स्क्रीन पर ये जो वीडियो शो हो रहा है इस पर क्लिक करके पहले ये वीडियो जरूर देखें, तब जाके आपको अच्छी तरह से ये वाला वीडियो भी समझ में आ जाएगा। तो अगर आपने ये वीडियो मिस किया है तो इसे जरूर देखिए, आपकी स्क्रीन पर वीडियो शो हो रहा है, इस पर क्लिक करें।